हेलो गाइस, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, इससे पहले हमने जो tyre sealant सॉल्यूशन का वीडियो डाला था, उसमें बहुत सारे हमारे सब्सक्राइबर और हमारे व्यूवर्स का कहना है कि सॉल्यूशन तो हमको मिल जाता है, पर उसको गाड़ी में हम यूज़ कैसे करें। तो ये वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं सॉल्यूशन को आपकी गाड़ी में आप कैसे इस्तेमाल करेंगे। मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, सबसे पहले आपको इस सीलेंट को, ये जो सॉल्यूशन आपके पास आएगा, इसको अच्छी तरह से शेक करना है। शेक करने के बाद आपको ओपन करना है कैप को। कैप ओपन करने के बाद आप ये जो सिरिंज देख रहे हैं, ये नॉर्मल सिरिंज है जो हर जगह मेडिकल में यूज़ होती है। ये 60 एम एल की सिरिंज है। गाड़ी के एक टायर में आपको 250 एम एल लिक्विड डालना पड़ता है। अगर आप फोर व्हीलर गाड़ी में लिक्विड डाल रहे हैं तो कार के एक चक्के में आपको 250 एम एल लिक्विड डालना है। मैं फिर से आपको कह दूं, अगर आप फोर व्हीलर में ये सॉल्यूशन यूज़ करना चाहते हैं चाहते हैं तो एक कार के चारों टायर में एक लीटर सिरिंज, एक लीटर लिक्विड डलता है। इसका मतलब एक टायर में लगभग 250 एम एल सॉल्यूशन हमको डालना होता है। हम इस गाड़ी के एक टायर में 250 एम एल टायर सॉल्यूशन को डाल रहे हैं। इसके लिए हमने इस सिरिंज का सहारा लिया है। इस सिरिंज में पहली बार हमने जो लिक्विड आपके सामने अभी डाला, ये 60 एम एल हमने डाला। ऐसे ही 60-60 एम एल करके हम चार बार लिक्विड को डालेंगे। इसमें आप देख सकते हैं नलकी हमने खोला। नलकी खोलने से क्या होगा, पूरी हवा आपके टायर की बाहर आ जाएगी। हवा जैसे ही बाहर आएगी, आपको इस सिरिंज को जहां नलकी जहां से हवा डालते हैं उसमें लगाना पड़ेगा लास्ट कॉर्नर को, और ऊपर वाले होल से आपको इस लिक्विड को डालना पड़ेगा। ये आप तरीका देख रहे हैं। ये लिक्विड को डायरेक्ट हम बॉटल से सिरिंज में डाल रहे हैं। सिरिंज का जो लास्ट कॉर्नर है जहां सुई लगती है, सुई लगती है वो नलकी के ऊपर लगा हुआ है। हम इस लिक्विड को सिरिंज में डालेंगे। 60 एम एल हम इसमें डाल रहे हैं। आप ज़्यादा भी, आप कम भी डाल सकते हैं, 40 एम एल, 50 एम एल करके भी आप डाल सकते हैं, पर हमने 60 एम एल पूरा डाला सिरिंज भर के। और ये जो पीछे इसका पुश पार्ट होता है, इससे इसको हमने पुश किया। आप देखिए वो लिक्विड जो है वो पूरी तरह से टायर के अंदर चला जा रहा है। आपको सिर्फ सावधानी ये रखनी है कि लिक्विड डालने से पहले आपको बॉटल को अच्छी तरह से शेक कर लेना है। जब आपने लिक्विड डाल दिया, 250 एम एल आपने डाल दिया, ये आप देख रहे हैं ये हम नलकी लगा रहे हैं। टायर में जो नलकी होती है, एक छोटी सी पिन जैसी होती है, उसको इस <clears throat> ओपनर से ओपन किया जाता है, निकाला जाता है।
इसको वापस से हमने लगा दिया। लगाने के बाद ये सिरिंज पहले मैं आपको दिखा दूं, ये नॉर्मल हर मेडिकल शॉप में आपको मिलती है, जो मेडिकल वाले यूज़ करते हैं इंजेक्शन लगाने के लिए। ये 60 एम एल की सिरिंज है। इस सिरिंज की सहायता से हम लोशन को टायर के अंदर डालते हैं। अब देखिए हम इसमें हवा डाल दे रहे हैं। हमने सबसे पहले क्या किया, नलकी को बाहर निकाला, हवा पूरी टायर की बाहर निकल गई। हवा निकलने के बाद हमने सिरिंज से नलकी के ऊपर सिरिंज रखा, पीछे से हमने सॉल्यूशन डाला और उसको अंदर की तरफ ढकेल दिया। हमारे टायर में सॉल्यूशन पहुंच गया। पहुंचने के बाद हमने नलकी वापस लगाया। नलकी लगाने के बाद अब हम इसमें हवा डाल रहे हैं। हमारे टायर में हम 30 से 32 पॉइंट हवा रखते हैं। मैंने इसमें 31 पॉइंट हवा डाली है। आप देख सकते हैं अभी हम इसमें हवा डाल रहे हैं। हवा का प्रेशर जो है हमने 31 पॉइंट रखा है। रखने के बाद हम इस टायर का कैप जो हो रहा है, कैप को लगा दे रहे हैं। अब ये गाड़ी के टायर में हम Anti puncture सॉल्यूशन, जिसको हम tyre sealant के नाम से भी जानते हैं, उसको लगा दिया है। ये आपको टेस्ट करके दिखाने के लिए मैंने इस गाड़ी को जैक पे चढ़ाया था, पर आपको अपनी गाड़ी में इसको डालने के लिए जैक चढ़ाने की आवश्यकता नहीं है। जहां भी आपकी गाड़ी खड़ी है, आप सिर्फ नलकी खोलेंगे, हवा निकल जाएगी, टायर आपका ज़मीन में बैठ जाएगा। आप लिक्विड डालेंगे, लिक्विड डालने के बाद जब आप नलकी लगाने के बाद हवा डालेंगे तो हवा से फिर आपकी गाड़ी जैसी थी वो पहले जैसी हो जाएगी। उसके बाद गाड़ी को आपको एक राउंड चला लेना है, जिससे लिक्विड जो है वो चारों तरफ फैल जाए। इस जैक को लगाने से हमको फ़ायदा क्या मिलता है कि जब हम लिक्विड को डालते हैं तो टायर को घुमाते जाते हैं। जैसे एक बार हमने डाला 60 एम एल, टायर को एक बार घुमा दिया, फिर 60 एम एल डाला, टायर को एक बार गोल घुमा दिया। अभी हम आपको पंचर करके दिखा रहे हैं। इस कील को हमने टायर के बीचों बीच लगाया आया, आप देख सकते हैं ये हम गाड़ी के टायर को पंचर कर रहे हैं। जिस टायर में अभी हमने लिक्विड डाला था उसमें हमने ये कील पूरी लगा दी है। लगभग चार से पाँच इंच तक, चार इंच तक कील अंदर जा चुकी है टायर में। अभी हम आपको एयर का प्रेशर दिखा रहे हैं। देखिए आप देख सकते हैं अभी लगभग 31 पॉइंट हवा है टायर में। अब इसको हम खींच के बाहर निकालेंगे इस कील को। ये कील को हमने निकाल लिया। अब आपको क्या करना है, सिर्फ गाड़ी को एक राउंड चलाना है। जिस जगह से हमने पंचर किया वहाँ से हवा बाहर आना शुरू हुई थी और उसी दौरान हमने गाड़ी को आगे बढ़ा दिया।
जब आप नॉर्मली अपनी गाड़ी में इस सॉल्यूशन को डाल के रखेंगे तो आपको ये सब कुछ करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। कब आपकी गाड़ी में कील लगेगा, कब निकल जाए, कब निकल जाएगा, कब वो पंचर बन जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा, क्योंकि आपकी गाड़ी रनिंग रहेगी, चलते रहेगी और आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपकी गाड़ी में कभी पंचर हुआ था। ये देखिए, ये गाड़ी एक राउंड लगा के वापस आई है। लगभग 300 मीटर हमने इस गाड़ी को अभी रन किया है। रन करके जब ये गाड़ी वापस आई है तो हम देखेंगे जहाँ से हमने कील लगाया था उसकी क्या पोजीशन है। अभी हम इसको देखिए दिख, दिखाता हूँ आपको। इस जगह हमने पंचर किया था, कील लगाया था। अभी मैं पहले आपको दिखा दूं, इसमें देखिए वो लिक्विड बाहर आया है और बाहर आने के बाद वो सूख गया है। आप बीच में कुछ हिस्सा देख सकते हैं वो गीला है, वो लिक्विड बाहर आया था। अभी मैं आपको एयर का प्रेशर दिखाता हूँ कितना पॉइंट है। देखिए 30 पॉइंट हवा हमारी गाड़ी के टायर में है, लगभग एक पॉइंट निकली है। उसके बाद आप देख सकते हैं ये टायर जो है इसमें सीलेंट बाहर आया, जैसे ही वो हवा के प्रेशर में आया, हवा से उसका सामना हुआ, वो सूख गया। ये पंचर जो है फेल हो गया। ये हम पानी डाल के इसको सूख, हम देख सकते हैं कि जहाँ से हमने पंचर किया था अब वो जगह पे पता भी नहीं चल रहा है कि ये पंचर था। सॉल्यूशन बाहर आते आते सूख गया। सूखने के बाद वो टायर की शक्ल ले लिया है, जैसा टायर है सेम वैसे ही वो दिखने लगता है। आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपके टायर में कहाँ पे पंचर हुआ था। पंचर का कोई निशान आपको नहीं दिखेगा। आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। धन्यवाद।